ये स्टूडेंट्स, मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita IAS WaRriors में। Class 10th आज हम लोग जो worksheet करने वाले हैं यानी कार्यपत्रक 67 सॉल्व करने वाले हैं। ये worksheet आपको 14 December 2020 के लिए दी गई है। तो आज हम एक नया पाठ पढ़ेंगे और उस पाठ के प्रश्न उत्तर मैं आपको लिखवा दूंगी, समझा भी दूंगी। तो चलिए देख लेते हैं आज आपको क्या करना है। सबसे पहले आप लोग जो रिक्त स्थान दिया गया है वहाँ विद्यार्थी का नाम और अध्यापक का नाम फिल कर लेंगे। देखिए आपको एक पहले नोटिस दिया हुआ है, बच्चों अब हम नया पाठ जॉर्ज पंचम की नाक, जो एक व्यंग विद-, व्यंग विधा है जिसके लेखक कमलेश्वर जी हैं। व्यंग क्या होता है, जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं ना कमेंट, कमेंटबाजी, वैसे hindi में क्या होता है व्यंग, किसी चीज़ पर व्यंग करना। तो इसके जो लेखक हैं उन्होंने व्यंग किया है और व्यंग पर ही ये पूरा पाठ आधारित है। हास्य विनोद जैसी यानी हंसी मजाक से अपनी बात को कहना और किसी को बुरा भी ना लगे, ऐसी रचना को व्यंग कहते हैं। मतलब हंसी मजाक में ही बड़ी-बड़ी बातों को कह देना। देखा है कि कई जो कम, जो, अ, कमेंट करते हैं या फिर जो हंसाते हैं, ठीक है, स्टैंड अप कॉमेडियन होते हैं, किसी व्यंग करके बड़ी-बड़ी बातों को कह जाते हैं। वैसे ही ये जो हमारे लेखक हैं वो इस पाठ में व्यंग करेंगे और व्यंग पर ही ये पूरा पाठ आधारित है। इस पाठ में ऐसी ही मजाकिया अंदाज में देश की व्यवस्था पर व्यंग किया गया है। आइए हम पाठ को जानें। तो पाठ में जो हमारी देश की स्थिति है उस स्थिति पर व्यंग करते हुए कमलेश्वर जी ने एक पा-, इस पाठ को बताया है। देखते हैं इस पाठ में क्या है। पाठ का नाम है जॉर्ज पंचम की नाक। तो शुरू करते हैं। यह बात उस समय की है जब इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान पधारने वाली थी। आपको पता है कि जो इंग्लैंड है वहाँ राजा रानी होते हैं, ठीक है, डेमोक्रेसी के साथ भी वहाँ पे राजा रानी होते हैं। तो जो रानी थी एलिजाबेथ वो भारत आने वाली थी। जब भी कोई विदेशी भारत यात्रा करने आता है और अगर वो वहाँ का राजा हो, मंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, तो बहुत ज़्यादा चर्चा होती है, दोनों देशों में बहुत ज़्यादा चर्चा होती है। तो वैसी ही कुछ स्थिति थी जब रानी एलिजाबेथ भारत आने वाली थी अपने पति के साथ। अखबारों में उनकी चर्चा हो रही थी। रोज़ लंदन के अखबारों में खबरें आ रही थी कि शाही दौरे के लिए कैसी कैसी तैयारियां की जा रही हैं। शाही दौरा मतलब जो रानी है वो एक शाही घराने की है और वो भारत में आने वाली हैं। तो इंग्लैंड के अखबार में बस यही खबर छपती थी कि रानी कैसे जाएंगी, क्या पहनेंगी, क्या खाएंगी। अभी भी अगर आप कंपेयर करें तो देख सकते हैं कि अगर अमेरिका के राष्ट्रपति जापान के राष्ट्रपति भारत विजिट पे आते हैं तो किस तरीके से प्रिपरेशन होती है, पूरा डाटा पहले ही तैयार हो जाता है कि वो कहाँ कहाँ जाएंगे, किस किस से मिलेंगे, ठीक है, क्या खाएंगे, खाना क्या सर्व होगा, कैसे सर्व होगा, ये सारी तैयारियां हो जाती हैं। और उनके जो गार्ड होते हैं, सिक्योरिटी होती हैं, वो सब पहले से आके चीज़ों को चेक करके जाती हैं। तो ऐसा ही कुछ उस टाइम भी हो रहा था। रानी एलिजाबेथ के दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे में रानी कब क्या पहनेंगी। अब रानी एशिया आ रही हैं तो वो हिंदुस्तान जाने वाली थी, पाकिस्तान और नेपाल, तो वो कब क्या पहनेंगी, उसके हिसाब से उनके लिए क्या कपड़े बनाए जाएं, ये सोचकर उनका दर्जी बहुत ज़्यादा परेशान था। उनका सेक्रेटरी और शायद जासूस भी उनसे पहले ही इस महाद्वीपीय तूफानी का दौरा करने वाला था। मतलब कि वही मैंने बताया कि उनके सेक्रेटरी जैसे पहले ही आके विजिट कर लेते हैं ना, वैसे पहले ही आके वो दौरा करने वाले थे कि यहाँ सब कुछ ठीक है या नहीं है। अखबार कोई आखिर कोई मजाक तो था नहीं, कोई मजाक की बात नहीं है कि इंग्लैंड की रानी भारत आ रही हैं। ज़माना चूँकि नया था, फोटोग्राफर के साथ निकलने के दिन बीत चुके थे, इसलिए फोटोग्राफर की फौज तैयार हो रही थी। मतलब नए ज़माने की बात है, पहले था कि भाई एक फ़ोटोग्राफ़र है, उसने फ़ोटो ली, फ़ोटोग्राफ़र के साथ चलना बड़ी बात, लेकिन नया ज़माना था तो यहाँ फ़ोटोग्राफ़र की लाइन लग गई। जैसे कि आप देखते हैं ना मीडिया वालों की लाइन, वैसी फ़ोटोग्राफ़र की लाइन लग गई थी, फ़ोटोग्राफ़र की पूरी फ़ौज तैयार हो रही थी। किसके लिए? रानी के लिए। इंग्लैंड के अखबारों को कतरने हिंदुस्तानी अखबारों में दूसरे दिन चिपकी नजर आती थी। यहाँ पे भी एक व्यंग किया गया है कि जो खबर इंग्लैंड में छप जाती थी वही खबर अगले दिन हिंदुस्तान के खबर में छापी जाती थी। ठीक है, रानी एक ऐसा हल्के नीले रंग का सूट बनवाया है जिससे रेशम कपड़ा हिंदुस्तान से मंगवाया गया है और करीब 400 पौंड खर्चा किया गया है। मतलब रानी का जो ड्रेस बनाया गया है उसके लिए कपड़ा कहाँ से गया है? हिंदुस्तान से गया है और उसके ऊपर इतना पैसा खर्च किया गया है कि भाई रानी जा रही हैं तो उनके कपड़े, खाने पीने, एक एक चीज़ की इतनी ज़्यादा चर्चा थी। रानी एलिजाबेथ की जन्मपत्री भी छपी, ठीक है, मतलब उनका जन्म कुंडली भी छाप दिया गया। प्रिंस फिलिप के कारनामे छपे कि फिलिप ने क्या क्या किया है, और तो और उनके नौकरी, बावर्ची, खाना, अंगरक्षकों की पूरी पूरी जीवनियाँ देखने में आई कि भाई जो उनका खाना जो पकाते हैं, उनको जो तैयार करते हैं, उनके साथ जो रहते हैं, उनके लिए जो चीज़ें करते हैं, सब चीज़ के बारे में पूरी डिटेल कि भाई ये रानी का नौकर है, ये रानी का ड्राइवर है, ये रानी का खाना बनाने वाला है, सबके बारे में इंफॉर्मेशन अखबार में छप रही थी। शाही महल में रहने वाले कुत्तों तक की तस्वीरें अखबारों में छप रही थी कि मतलब कि इतना बड़ा सेलिब्रिटी बना दिया जाता है। आपने भी देखा होगा कि उनके महल में जो कुत्ते जानवर रहते थे उनकी भी फ़ोटो अखबार में छप रही थी। एक व्यंग किया जा रहा है कि हम लोग जैसे बड़ी बड़ी घटनाएं हमारे जीवन में, एक आम आदमी के जीवन में हो जाती है, एक आम आदमी मर भी जाता है तो उस चीज़ को नहीं बताया जाता, लेकिन एक रानी का जो दौरा था उसके लिए इतनी चीज़ें छापी जा रही थी कि भाई उनके फर्श पे कूड़ा भी पड़ा है तो वो भी अखबार में छाप दिया जाएगा। बड़ी धूम थी, बड़ा शोर शराबा था। शंख इंग्लैंड में बज रहा था, गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी। मतलब एक छोटी सी भी खनकार अगर इंग्लैंड में हो रही थी रानी को लेकर तो उसकी खबर कहाँ आ रही थी? भारत में आ रही थी। इन खबरों से हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी। हिंदुस्तान में रोज़ एक्साइटमेंट, अच्छा यहाँ पे उतनी तैयारी चल रही है तो यहाँ पे भी तैयारी बढ़नी चाहिए। राजधानी में तहलका मचा हुआ था, जो रानी और हजार रुपए की रेशमी सूट पहनकर पहनकर पालन के हवाई अड्डे पर उतरेंगी, उसके लिए कुछ तो होना ही चाहिए कि भैया रानी इतना महंगा कपड़ा पहन के जब भारत के हवाई अड्डे पे उतरेंगी तो हवाई अड्डे पे अच्छी तैयारी होनी चाहिए, कुछ बहुत कुछ होना चाहिए। जिसके बावर्ची पहले महायुद्ध में जान हथेली पर लेकर लड़ चुके हैं, उसकी शान शौकत में कमी ना रहे। कि भाई जब उनके बावर्ची और इन सब चीज़ों के बारे में इतनी बातें छप रही हैं तो जब वो भारत आएंगी तो उनके लिए तो बहुत ज़्यादा तैयारी होनी चाहिए। और रानी दिल्ली आ रही हैं ने अपने मुंह में निकल गया, वह आए हमारे घर, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। कि भाई वो हमारे घर आए हैं तो कभी हम उनको और अपने कभी घर को देखते हैं कि भाई ये हमारा घर है कैसा है और ये रानी कैसी हैं। तो ये एक व्यंग है, पार्ट का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है, आगे भी आपको पार्ट पढ़ाया जाएगा, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। इस चैप्टर को ज़रूर रीड करना। कई बार क्या होता है बच्चों को ये पार्ट एक बार में समझ में नहीं आता, क्योंकि यहाँ पे छोटी छोटी बातों के लिए व्यंग किया जाएगा, बच्चों के बारे में बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया जाएगा कि देश की स्थिति क्या है और कैसे लोग लगे हुए हैं। चलिए अब हम एक शब्दार्थ आपको दिया गया है, यहाँ पे आपको खा खाने की सामग्री प्रबंधन करने वाला नौकर, रसोईया मतलब होता है जो स्वाभाविक रूप से ये करता हो, ठीक है। अब आपको प्रश्न देख लेते हैं क्या क्या प्रश्न दिए गए हैं। देखिए चार प्रश्न दिए गए हैं, यहाँ पे नंबरिंग गलत की कर दी है, वन टू यहाँ थ्री होगा, फोर कर दिया गया है और ये फोर होगा, फाइव नहीं, चार प्रश्न है, नंबरिंग गलत है। किसकी फौज तैयार हो रही थी और क्यों? दूसरे में बोला है किस दर्जी को परेशानी थी और क्यों? हिंदुस्तान में सनसनी क्यों फैल रही थी और बोला है गतिविधि उपयुक्त गद्यांश जा में वर्ण शब्दों को शब्द को वाक्य बनाइए। सभी उत्तर मैं आपको करवाऊंगी, उससे पहले आपके लिए कोविड के संदर्भ में एक उचित संदेश है कि नियमित रूप से अपने हाथ को साबुन और पानी से धोते रहिए, जिससे आप कोविड से लड़ सकें। चलिए Solution देख लेते हैं।
प्रश्न में आपसे बोला है किसकी फौज तैयार हो रही थी और क्यों, तो आप लिखेंगे फोटोग्राफरों की फौज तैयार हो रही थी क्योंकि रानी एलिजाबेथ भारत आने वाली थी। तो भाई रानी एलिजाबेथ आ रही थी तो फोटोग्राफरों की पूरी टीम प्रिपेयर हो रही थी। क्वेश्चन दो में आपसे बोला है किसकी दर्जी परेशान थे और क्यों परेशान थे, किसके दर्जी को परेशानी थी और क्यों, तो रानी एलिजाबेथ के दर्जी परेशान थे कि रानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल की यात्रा पर कब क्या पहनेंगी। वो यही परेशान थे भैया कौन सा पहनावा पहनेंगी, सब जगह का पहनावा अलग होता है तो कौन सी ड्रेस कहाँ के लिए बनाई जाए। तीसरे प्रश्न में बोला है हिंदुस्तान में सनसनी क्यों फैल रही थी, तो हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी क्योंकि रानी एलिजाबेथ हिंदुस्तान यात्रा पर आने वाली थी। तो ये आपके तीनों उत्तर हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर मैं टेलीग्राम पे भी आपके लिए आंसर प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से भी कर सकते हैं। चौथे में बोला है गतिविधि उपयुक्त अनुसार जा वर्ग के शब्दों को ढूंढकर उन पर वाक्य बनाइए। तो जहाँ जहाँ ज है, ठीक है, जहाँ जहाँ ज है ऐसे वर्ड को ढूंढकर उन पर वाक्य बनाना है। तो मैंने यहाँ पे कुछ वाक्य आपके लिए बनाए हैं, आप और भी इस वर्ड को लेकर या ज वाले शब्दों को लेकर वाक्य बना सकते हैं। एलिजाबेथ, तो एलिजाबेथ इंग्लैंड की रानी थी। दूसरा रोज़, रोज़ अखबार में खबर छप रही थी। देखिए यहाँ पे भी ज है, यहाँ पे भी ज है। ज़माना, नए ज़माने के फोटोग्राफर तैयार थे। नज़र, हर जगह सनसनी फैली नज़र आ रही थी। तो ये मैंने आपके लिए चार वाक्य बनाए हैं, ठीक है, आप भी इससे और भी वर्ड ढूंढ के वाक्य बना सकते हैं। सो हमने यहाँ पे worksheet नंबर 67 सॉल्व कर ली है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आपके लिए सिक्किम प्रोजेक्ट पर जो वीडियो है वो दो वीडियो बनाई गई है, एक इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट ऑन सिक्किम, पूरा ऑल ओवर प्रोजेक्ट कैसे बनाएंगे, एक स्पेशली आपको मैथ्स के लिए सिक्किम पे कैसा प्रोजेक्ट बनाएंगे, दो वीडियो अपलोड की गई हैं। और एक इंपॉर्टेंट वीडियो है how to score good mark in examination, उसको ज़रूर देखें, आपके लिए इंपॉर्टेंट टिप्स हैं तो उसको ज़रूर देखें, आपने नहीं देखा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले, साथ-साथ worksheet का नोटिफिकेशन भी आपको ऑन टाइम मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और पढ़ाई करते रहें।